हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपकी अपनी हिंदी की क्लास में। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ हिंदी अनिवार्य में व्याकरण एवं लिपि से संबंधित लेसन। तो स्टूडेंट्स, आज अपन जानने वाले हैं व्याकरण एवं लिपि के बारे में। अगर आपको इन नोट्स की Pdf चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हो। और साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अनिवार्यहिंदी के अंदर है ये व्याकरण एवं लिपि। सबसे पहले बात करें व्याकरण क्या होता है, तो आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा व्याकरण की परिभाषा और व्याकरण क्या है। तो देखिए, व्याकरण मुख्यतः भाषा के नियमों का संकलन और विश्लेषण करता है और इन नियमों को स्थिर करता है। व्याकरण वह शास्त्र है जिसके द्वारा भाषा का शुद्ध एवं सर्वमान्य या मानक रूप जैसे बोलना, समझना, लिखना तथा पढ़ना आता है। भाषा को शुद्ध रूप से लिखने और बोलने से संबंधित नियमों की जानकारी देने वाला शास्त्र व्याकरण कहलाता है। तो अपन को व्याकरण की परिभाषा मिल गई। व्याकरण क्या होता है? भाषा को शुद्ध रूप से लिखना और बोलने से संबंधित नियमों की जो शास्त्र हमें जानकारी दे वो व्याकरण कहलाता है। किसी भी भाषा को जानने के लिए उसकी व्याकरण को जानना आवश्यक है कि किसी भी भाषा को अगर हम जानना चाहें तो सबसे पहले हमें क्या जानना ज़रूरी है, उस भाषा की व्याकरण जानना ज़रूरी है। हिंदी भाषा में ध्वनि, वर्ण, पद, पद्यांश, शब्द, वाक्य आदि का ज्ञान किससे होता है? व्याकरण से ही होता है। अगर हिंदी भाषा में आपको ध्वनि, वर्ण, पद, पद्यांश इन सब के बारे में अगर जानकारी लेनी है तो सबसे पहले हमें, हमें क्या जानना होगा, उसकी व्याकरण को जानना होगा। अब आगे देखिए, मुख्य रूप से व्याकरण से मुख्य रूप से व्याकरण को तीन भागों में विभाजित किया जाता है। वो तीन भाग कौन से हैं? वो है वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। अब बात करते हैं लिपि की। सबसे पहले बात करें लिपि क्या है, इसकी परिभाषा क्या है। तो मौखिक ध्वनियों को लिखित रूप में प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्हों को लिपि कहते हैं। समझ में आ गया होगा। PDF प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, इसका आप डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं, एक तरफ भाषा दी गई है और दूसरी तरफ उनकी लिपि।
कि हिंदी, मराठी, नेपाली और संस्कृत जो भाषा है ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। पंजाबी है वो गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है। फारसी और उर्दू फारसी लिपि में लिखी जाती है। अरबी को अरबी लिपि में ही लिखा जाता है। कश्मीरी को शारदा लिपि में लिखा जाता है, जबकि अंग्रेजी, फ्रेंच और जर्मन को रोमन लिपि में लिखा जाता है और जापानी को जापानी लिपि में ही लिखा जाता है। तो ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है कोई भी भाषा दे करके कि ये कौन सी भाषा में लिखा जाता है। अब बात करते हैं देवनागरी लिपि के निर्धारित मानक रूप। तो सबसे पहले बात करिए स्वर, जो कि ए, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, ये स्वर है। मात्राएं जो कि आप देख सकते हो, तो मात्राएं ए में कोई मात्रा नहीं होती है। आ में आगे जो कि आप सीधा यानी कि डंडा देख रहे हो वो होता है एक लाइन, छोटी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, इस तरह से ये मात्राएं दी गई है। अब गृहीत, जो ग्रहण किया गया है, जैसे ओ, जैसे डॉक्टर में ये ओ लगता है, कॉलेज में ये अंग्रेजी से ग्रहण किया गया है। अनुस्वार, जैसे अंश, हंस, ये अनुस्वार होता है जो नाक से बोला जाता है। अनुनासिक, जैसे कुआ, चांद, चंद्र बिंदु वाले। विसर्ग, जैसे अह, दुख, मनस्थिति, ये विसर्ग है, जो दो बिंदु आपको दिख रहा है आगे लगा वो विसर्ग। व्यंजन क ख से लेकर के स स है, है तक के होंगे। संयुक्त व्यंजन अक्षर गे और श्र, ये संयुक्त व्यंजन है। गृहीत व्यंजन की बात करें क, ख, ग, ज और फ, ये नुक्ता फारसी से लिया गया है, जैसे गरीफ, फन और कोम। अब भाषा और लिपि में अंतर बात करें तो भाषा उच्चारण अवयवों से उच्चारित या स्वतंत्र परंपरागत ध्वनि व्यवस्था है, तो लिपि भाषा को दृश्य रूप प्रदान करने वाली स्वतंत्र परंपरागत वर्ण प्रतीकों की व्यवस्था है। लिपि के लिए भाषा अनिवार्य है, किंतु भाषा के लिए लिपि अनिवार्य नहीं है। भाषा का विकास प्राथमिक है और लिपि का पश्चातवर्ती है। अब गृह कार्य आपको क्या करना है, आपके लिए कोई बोली भाषा कब बन जाती है, लिपि की परिभाषा लिखिए, हिंदी व्याकरण शास्त्र के बारे में संक्षेप में लिखिए, भाषा और लिपि में अंतर लिखिए, राजस्थानी उपभाषा की कौन कौन सी बोलियां हैं, यदि भाषा का विकास न होता तो क्या होता, स्पष्ट कीजिए। तो स्टूडेंट्स, इस तरह से आज की अपनी वीडियो पूरी होती है। वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much.